इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार। चीजों की संख्या को गिनने के लिए हम इकाई का इस्तेमाल करते हैं। जब चीजों की संख्या ज्यादा हो जाती है तो हम दहाइयों के समूह बनाते हैं और इन्हें एक दहाई, दो दहाई, तीन दहाई के रूप में गिनते हैं। और अगर बहुत सारी दहाइयां हों तो तो फिर हम दहाइयों के दस दस के समूह बनाते हैं और उन्हें सैकड़ा कहते हैं। जब दस सैकड़े हो जाते हैं तो हम उन्हें एक हजार कहते हैं। देखिए कि इकाई में सिर्फ एक अंक होता है, दहाई में दो अंक होते हैं, सैकड़ा में तीन अंक होते हैं और हजार में चार अंक होते हैं।